लग चुकी है तलब मंजिल की, खुद को आग में झोंक देंगे। लग चुकी है तलब मंजिल की, खुद को आग में झोंक देंगे। ठोकरे कहती है मारा जाएगा और हौसले कहती है देख लेंगे। प्यारे साथियों नमस्कार, मैं mantu sir स्वागत करता हूं आप सभी के आपका पसंदीदा YouTube चैनल जिसका नाम है dls education vidyakul। प्यारे साथियों 2025 में आप सभी का बोर्ड एग्जाम होने वाला है और आपके मन में एक बहुत ही सुंदर सा विचार प्रकट हो रहा है कि सर जून महीने से पढ़ करके हम बोर्ड परीक्षा में कैसे टॉपर बन सकते हैं, कैसे पढ़ें ताकि 90 प्रतिशत पंचानवे प्रतिशत अंक हासिल हो सके। साथियों अगर आपके आंखों ने यह सपना देखा है, अगर आपके मां-बाप की आंखों ने यह सपना देखा है और इसके लिए अगर आप तैयार हो चुके हो तो यह वीडियो सिर्फ आपके लिए है, क्योंकि अगर आप टॉपर बनना चाहते हैं तो टॉपर कुछ अलग नहीं अलग तरीके से पढ़ते हैं। ये मैं एक बार नहीं कई बार बताते आता हूं। जब भी मेरे से सवाल होता है कि सर टॉपर बच्चे कैसे पढ़ते हैं, कैसे तैयारी करते हैं, तो सिर्फ उसका जवाब एक है कि टॉपर कुछ अलग नहीं अलग तरीके से पढ़ते हैं। साथियों जैसे ही आप लोगों ने देखा कि मैं पूरे बिहार का जैसे ही भ्रमण कर रहा था तो उसमें मैं बहुत सारे अपने चमचमाते सितारों से मिला जिन्होंने अपने जिले में बहुत अच्छा रैंक हासिल किया, स्टेट में रैंक हासिल किया। जब उन लोगों से बातें हुई, उसका इंटरव्यू आप लोगों ने देखा, उन लोगों से एक बहुत यूनिक बात निकल के आई कि वह कैसे पढ़ाई करते थे। और आप भी ये सोच रहे हो कि जून महीने से पढ़ करके कैसे टॉपर बने, तो बहुत अच्छे समय में आप ये सोच रहे हो। साथियों इस वीडियो को मैं चाहता हूं कि अपने हर एक साथियों के पास, हर एक दोस्तों के पास आप फैला दो, शेयर कर दो और स्टेटस भी लगा दो और हमारे हर एक बातों को बहुत ही अच्छे तरीके से सुनने का प्रयास करो। साथियों मैं बता दूं कि अगर आपसे मैं पूछूं कि क्या आपको यह पता है कि Bihar Board का सिलेबस क्या है, यानी कि आप पढ़ रहे हो तो क्या आपको सिलेबस के बारे में जानकारी है? क्या आपको पता है कि आपका एग्जाम पैटर्न क्या है? 90% बच्चों का सवाल आएगा, अगर रियल में पूछा जाए, रियल में अगर जो जवाब दे दे तो कहेंगे नहीं सर हमें यह पता नहीं है कि हमारी सिलेबस क्या है, यानी कि कौन से सब्जेक्ट में कितने चैप्टर्स हैं, कितने चैप्टर से कौन कौन से क्वेश्चन कितने मार्क्स के आते हैं, क्या यह जानकारी पता है आपको? कहने का मेरा मतलब यह है, तो आप सभी का जवाब आएगा ना। साथियों सबसे पहले तो बात यह है कि आपको अपने सिलेबस को अच्छे तरीकों से समझना होगा, जानना होगा। जैसे किसी भी युद्ध को में सफलता हासिल करने के लिए सबसे पहले रणनीति तैयार करनी पड़ती है। ऐसे नहीं है कि बिना हथियार का, बिना कुछ तैयारी का हम चले गए युद्ध लड़ने तो भाई साहब है ही कि हम मारे जाएंगे। तो अगर आप चाहते हैं युद्ध में सफलता हासिल करना, उसके लिए बहुत ही तगड़ी रणनीति तैयार करनी होगी, उसके लिए जो हथियार होता है उसको तैयार करना होगा। और हम सभी का, आप सभी का हथियार जो है सिर्फ एक, उसका नाम है कलम, पेन। उस हथियार, उस कलम की ताकत को आपको दिखाना होगा।
साथियों, कौन नहीं चाहता है कि अपने माँ बाप को एक बहुत ही अच्छे बिल्डिंग, बहुत ही अच्छे महल, बहुत अच्छे घर में रखे? कौन नहीं चाहता है कि हम भी एरोप्लेन में सफर करें? कौन नहीं चाहता है कि हम भी कार से चलें? सब कोई चाहता है। लेकिन यह सपना कैसे पूरा हो सकता है? सिर्फ आपके मेहनत से। आपको अपने हक की लड़ाई लड़ करके छीननी पड़ेगी। साथियों, अगर आप शिक्षा में, अगर आप शिक्षा के क्षेत्र में मेहनत करने के लिए तैयार हो गए तो समझिए कि सब कुछ आपके कदमों में होंगी। तो क्या आप तैयार हो? तो आइए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले तो मैंने जैसा आपको बताया कि सबसे पहले आपको यह जानकारी होनी चाहिए, ढूंढ डालो कि आखिर ये सिलेबस क्या है। एक अलग कॉपी लो, उसमें सभी सब्जेक्ट का, वो मैथ्स हो, हिंदी हो, साइंस हो, संस्कृत हो, या फिर इंग्लिश हो, या सोशल साइंस हो, सभी सब्जेक्ट का सबसे पहले आप लोग सिलेबस के बारे में, सिलेबस उसको लिखने का प्रयास करो कि आखिरकार उसका सिलेबस क्या है, कितने सब्जेक्ट में कितने चैप्टर्स हैं, व्याकरण से कितने क्वेश्चंस आते हैं, किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं। सबसे पहले इसको समझना बहुत जरूरी है। अगर आप ये सारी बातें समझ लिए तो अब आते हैं हम नेक्स्ट पार्ट पे। साथियों, अब उसके बाद से आपको ये जानकारी हासिल करनी है कि मुझे अभी तक जून महीने तक मैं कितने चैप्टर्स के अध्ययन बहुत ही अच्छे प्रकार से कर चुका हूं। देखो, कई बार ऐसा होता है कि चैप्टर्स को पढ़ना और चैप्टर को अच्छे तरीके से पढ़ना, ये दोनों में अलग की बात है। एक क्या होता है कि आपके स्कूल या कोचिंग में या ऑनलाइन हम पढ़ा रहे हैं तो आपके चैप्टर्स हमने कंप्लीट करा दी, लेकिन आपने उसे पढ़ा तो है लेकिन अच्छे से नहीं पढ़ा है, तो उसको मानो कि आपने शून्य पढ़ा है, कुछ भी नहीं पढ़ा है। तो आपको सबसे पहले यह जानकारी हासिल करनी पड़ेगी कि उस सिलेबस के अनुसार, देखो सिलेबस में होता क्या है कि जून महीने में, फरवरी महीने में, मार्च महीने में कौन कौन सा चैप्टर पढ़ना है, इसमें यह भी रहता है। तो सिलेबस अगर आपके मार्केट में मिलता है तो आप जाकर के मार्केट से खरीद सकते हो, या फिर गूगल पे भी आप सर्च करके उस सिलेबस को जानकारी आप ले सकते हो, या फिर कहते हो, ज्यादा बच्चों का अगर मेरे पास कमेंट्स आता है और लाइक्स आता है कि सर इस पे एक वीडियो बना दीजिए कि हमारा सिलेबस क्या है, कौन से महीने में कौन से चैप्टर पढ़ना होगा। क्योंकि जब भी आपकी मंथली एग्जाम हो रही है, और बहुत खुशी की बात है कि Bihar Board में मंथली एग्जाम होना शुरू हो चुकी है, जो कि लगभग 26-27 तारीख से लेकर के 3-4 दिनों तक चलता है। मैट्रिक के बच्चों की मैं बात करता हूं या नाइन्थ के बच्चों की मैं बात करता हूं, 3-4 दिन में समाप्त कर लिया जाता है। यह हर मंथ होता है, जिससे आपकी तैयारी में एक बहुत ही अच्छी उछाल आ सकती है अगर आप इसे बहुत अच्छे तरीके से समझ चुके तो। साथियों, दूसरी बात, अगर आपने अपने सिलेबस के बारे में जानकारी प्राप्त कर लिया, आपको यह भी जानकारी प्राप्त हो गई कि मेरी तैयारी कितनी है, मैं अभी तक क्या पढ़ लिया हूं और क्या मुझे बाकी है, अगर उसमें आप अभी तक अपना काबू कर लिया, उसके बाद आती है सबसे बेहतरीन आपकी लिखावट।
साथियों, जैसे कि मैं कई बार ये बोलते आता हूं कि लड़कियां रोज सजती है, लेकिन जब उनकी शादी होता है ना तो शादी के दिन सजने संवरने का तरीका बिल्कुल ही अलग होता है। उसी प्रकार से आप रोज पढ़ते हो, रोज लिखते हो, लेकिन जैसे आपका एग्जाम होता है, आप एग्जाम में एक बेहतर करना चाहते हो ना, तो उस दिन लिखने का तरीका आपको बिल्कुल ही अलग होना चाहिए। और वो अलग कैसे होगा? आपकी आज की मेहनत से। अभी से आप एक कलम का चुनाव करो, दो तीन ऐसा कलम का चुनाव करो। कई सारे ऐसे बच्चे होते हैं जो लिंक का पेन यूज करते हैं, उससे उनका हैंड राइटिंग अच्छा होता है। कई बच्चे बहुत प्रकार के कंपनियों का कलम यूज करते हैं, उनसे हैंड राइटिंग अच्छा होता है। आप जिस भी पेन का यूज करने में कंफर्टेबल हैं, आपको लग रहा है कि मैं इस पेन का यूज करूंगा तो मेरी हैंड राइटिंग बेहतर हो सकेगी, या मैं फिर इस कलम का इससे लिखता हूं तो मुझे अच्छा लगता है, या फिर मैं इसे फास्ट लिख सकता हूं। सबसे पहले उसका चुनाव करो। गलतियां क्या होती है राइटिंग खराब करने में? कभी आपने किसी और पेन से लिख दिया, कभी किसी और पेन से लिख दिया, किसी कभी किसी और से पेन से लिख दिया। हालांकि हैंड राइटिंग आपकी अच्छी है तो किसी भी पेन से लिखोगे तो अच्छी होगी, लेकिन जब इसकी शुरुआत कर रहे हैं हम लोग तो एक बेहतरीन तरीके से करें। साथियों, अगर हैंड राइटिंग की शुरुआत करनी है तो सबसे अच्छा होता है पेंसिल। पेंसिल से लिखने का प्रयास करें। जब भी आप नोट्स या फेयर बनाएं तो आप सभी पेंसिल का इस्तेमाल करें और पेंसिल से बनाने की कोशिश करें। जो भी फेयर या नोट्स बना रहे हैं उसे पेंसिल से बनाएं। पहली बात, तीसरी बात, दूसरी बात आपने समझा। अगली बात यह होती है कि जब भी आप अपना पढ़ाई करें साथियों तो आप अपना हैंड रिटन नोट्स बनाएं। हालांकि हमारा विद्याकुल परिवार, हम आपको हैंड रिटन नोट्स देते हैं। हैंड रिटन नोट्स के लिए मैंने आपको बुक भी प्रिंट करवा दिया है, आप उसे भी ऑर्डर करके प्राप्त कर सकते हैं। तो आपको हैंड रिटन के नोट्स की जरूरत बहुत ज्यादा होगी, तो हैंड रिटन नोट्स आपको लेना ही लेना है या फिर आपको बनाना है अपने हाथों से, क्योंकि अपनी लिखी हुई बातें, अपनी लिखी हुई चीजें बहुत जल्दी समझ में आती है। देखो, बुक तो बहुत सारी चीजें हैं, जाते हो मार्केट में बुक खरीद के लेके आते हो, मैं तो बस मना करता हूं यार, सिर्फ एनसीईआरटी किताब पढ़ो और बस आपको लगता है कि हाँ ये किताब खरीद लेंगे, ये किताब मैं पढ़ लिया हूं या फिर एक और किताब खरीदूंगा और उसे पढ़ूंगा तभी किताब खरीदो। कई सारे बच्चे तो ऐसे होते हैं जो किताब पढ़ते नहीं है लेकिन खरीदना शुरू करते हैं, है ना, खरीद कर रखते जाते हैं। तो ये गलतियां नहीं है, ऐसे पैसे की बर्बादी है। अगर आप उस चीज को पढ़ नहीं रहे हो तो खरीदने से क्या फायदा है, ठीक है। तो सबसे पहले मैंने आपको जैसे बताया कि इस कर्म में आपको करना क्या है, आपको अपने हैंडराइटिंग के सुधारने के साथ साथ आपको अच्छे तरीकों से अपने हैंड रिटन नोट्स बनानी है। कोशिश करना है कि अभी फिलहाल पेंसिल से लिखें, उसके बाद से धीरे धीरे आप पेन का यूज करें, या फिर आपकी हैंडराइटिंग सही है, आपको पेंसिल से लिखना अच्छा नहीं लगता है तो आप पेन का यूज करके आप एक सुंदर सा हैंडराइटिंग बनाओ, क्योंकि बोर्ड परीक्षा में आपकी लिखावट ही आपकी पहचान होती है। कोई इसमें आपके नामों नाम से नहीं जानता है, सिर्फ आपका रोल कोड और रोल नंबर ही होता है। यहां तक बातें हो गई। ये सारी बातें जो है ना टॉपर स्टूडेंट जो है ना यूज करते हैं। अगली और महत्वपूर्ण बात यह है कि जब भी आपके मन में यह विचार है कि मैं बोर्ड परीक्षा में टॉपर बनूंगा या फिर 90% 95% अंक हासिल करूंगा, इसके लिए आपको एक बेहतरीन टाइम टेबल होना चाहिए।
कि आपकी स्कूल ऑफलाइन है तो आप कितने घंटे जा रहे हो, ऑनलाइन आप mantu sir से पढ़ रहे हो या किसी भी टीचर से पढ़ रहे हो तो उनकी टाइमिंग क्या है, वो कितने बजे लाइव क्लास कराते हैं। अगर किसी कारण पर सर क्लास उस दिन नहीं लिए तो उस दिन मैं क्या करूंगा, कितने घंटे कौन सा सब्जेक्ट, उसके बाद से आपको सेल्फ स्टडी करने की जरूरत है। एक इसका आंकड़ा बना करके, एक इसका टेबल बना करके अपने आगे स्क्रीन पे लगा लो अपने रूम में। और हमेशा जो है ना रूम एक पढ़ने वाला अलग बनाओ। मैं जानता हूं, मैं गरीब परिवार के बच्चा हूं, मैं आप ही के बीच के निकल के आया हूं। हम लोग के पास इतना घर नहीं होता है कि मैं एक पढ़ने के लिए अलग रूम बनाऊंगा, सोने के लिए अलग बनाऊंगा, किचन के लिए अलग बनाऊंगा, रहने के लिए अलग बनाऊंगा। ऐसा हम लोग के साथ नहीं होता है, बहुत सारे बच्चों के साथ ऐसा है, 90% बच्चों के साथ ऐसा है। ऐसा है ना, अगर आपका ऐसा है तो मुझे बता सकते हो, ऐसा ही होता है। हम भी उसी परिवेश से निकल कर आए हुए हैं, हम भी आपके बीच से निकल करके आए हुए हैं साथियों। तो मेरा कहने का मतलब यह है कि अगर हमारे पास या आपके पास रूम नहीं है एक्स्ट्रा कि मैं एक पढ़ने का एक अलग रूम बना सकता हूं, तो आप उसी में जो आप जहां बेड लगा हुआ, आप उसी कोने में जो है ना आप उसे पढ़ने का टेबल रख सकते हो, या फिर चौकी पे ही पढ़ रहे हो, या फिर जो भी बेड है बेड पे रख करके एक पढ़ने का एक वहां पे स्ट्रक्चर बना लो कि मुझे यहाँ भी ये सारी चीजें रख करके मेरे यहाँ पे अवेलेबल होना चाहिए और मैं उसे पढ़ूंगा। और जो भी चीजें मैंने कहा कि भाई साहब टाइम टेबल आपकी आंखों के सामने होना चाहिए, वो उसे दिखता रहना चाहिए, ठीक है। अगली और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि अभी से ही आप लोग सोशल मीडिया का यूज करना बंद कर दो। बड़ा मजा आवेला बाबू तहरा देखे में रील्स, ठीक बा, तो रील्स देखल तनी कम कर दो। यानी कि साथियों अगर आप शॉर्ट्स देख रहे हो, किसी का रील्स देख रहे हो, डांस देख रहे हो, तो उसे थोड़ी सी कम करने की जरूरत है। ज्यादा कम करने की जरूरत इसलिए नहीं है क्योंकि पढ़ते पढ़ते बोर हो जाओगे तो आपका हेल्प वही करेगा, या फिर आप अपने दोस्तों के साथ गप्पे सप्पे लड़ा सकते हो, कुछ बातें जरूर किए करते रहना, तब जाकर के पढ़ाई करना। ऐसा भी नहीं है मैं कह रहा हूं कि पूरी तरीके से बंद कर दो। देखो पूरी तरीके से बंद करना भी गलत बात आ, कह सकते हो कि भाई साहब नहीं है, और है भी, दोनों तरीके का है। आप देखो किसी भी चीज का लत जो है ना वो उतनी ही लगाना चाहिए जिसका मतलब जितना काम चल सके, ठीक है। अब पूरी तरीके से बंद कर दोगे वो भी चीजें नहीं है यार, सोशल मीडिया के जमाना है तो थोड़ा बहुत एक्टिव रहो, लेकिन उतना एक्टिव नहीं रहना है। मतलब कि अगर आप पढ़ रहे हो तो उस समय तो बिल्कुल ही उसे बंद करके रख देना, साइड करके रख देना, मेरा मानना यह है, ठीक है। आपका विचार क्या है आप नीचे कमेंट करके मुझे बता सकते हो। देन अब सबसे महत्वपूर्ण बात एक और यह है कि जब भी आप पढ़ रहे हो, जैसे मैंने इंस्टाग्राम या फिर रील्स वगैरह का बात किया ना, उसे देखना है। देखने के लिए मैंने क्यों कहा, क्योंकि कई सारे बच्चे ऐसे होते हैं कि जो कि लगातार बैठते हैं एक बार तो 4 घंटे पढ़ते हैं, 5 घंटे पढ़ते हैं, 3 घंटे पढ़ते हैं। नहीं, ऐसा कदापि नहीं करनी है। आपको पढ़ना है सिर्फ, अगर आप याद कर रहे हो तो सिर्फ 30 मिनट, तीस मिनट पढ़ना है, दस मिनट का पंद्रह मिनट का ब्रेक लेना है, घूमना है ना, मस्त तरीके से चिल करना है, फिर आकर के बैठना, फिर पढ़ना है। अब ऐसा नहीं कि आप बीस मिनट पढ़े फिर आप गए घूमने के लिए या फिर टहलने के लिए तो टहलते रह गए, पटा कर आधा घंटा और कोई आ गया गप्पे से लड़ते रह गए एक डेढ़ घंटा, नहीं। टाइमिंग की भाई साहब आपके पास वैल्यू होनी चाहिए, है ना, क्योंकि जिसके पास टाइम की कद्र नहीं होती है वो इंसान कभी भी सफल नहीं हो सकता है। ये आपको भी पता है, सबको पता है, हमको भी पता है। तो टाइम का सही इस्तेमाल करना होगा हम सभी को। Then यहां तक आप लोगों ने समझ लिया कि हम लोग को क्या क्या करना होगा। तो सीधी सी घुमा, पूरे गोल गोल अगर घुमा के हम बातें करें तो सिर्फ एक बात निचोड़ निकल के आ रही है कि पढ़ना तो सब कुछ है, पढ़ता तो ऐसा ही सब कोई है, लेकिन कुछ अलग तरीके से, यानी कि टॉपर के पढ़ने का जो तरीका है वो अलग है। और इसी क्रम में एक शब्द जोड़ना, जो भी आप टाइम टेबल बना रहे हो उस टाइम टेबल को डेली फॉलो करना है। अगर हो सकता है किसी कारणवश, अगर किसी कारणवश आप जो है ना उस दिन उपस्थित नहीं हो सके, कोई भी कारण, कोई भी रीजन हो सकता है, तो आप अगले दिन उसे सबसे पहले उसे कंप्लीट करो, या फिर उसे डबल करके पढ़ाई उसको कंप्लीट करके फिर उस दिन का भी पढ़ाई खत्म करो। अब ऐसा नहीं कि आज नहीं पढ़े हैं तो छोड़ो कल पढ़ लेंगे, या फिर भी चलो दो दिन का पढ़ाई में एक दिन में पढ़ लूंगा, यह भी गलत बात है। आपको सबसे पहले उस चीज को कंप्लीट करना होगा और हमेशा अपने दिमाग को एकदम फ्रेश महसूस करना होगा, तब जाकर के आप बोर्ड परीक्षा में बेहतर कर सकते हो। जैसे जैसे समय आएगा आपको धीरे धीरे मैं आज सारी बातें आपको बताते रहूंगा, समझाते रहूंगा। अगली बात, अगली कड़ी में बोर्ड एग्जाम में लिखने का प्रोसेस होगा वो बताया जाएगा। अभी जून महीने में जो पढ़ने का तरीका है, सबसे पहले मैंने आपको क्या बताया कि सबसे पहले सारे स्ट्रक्चर को समझो, परखो, जो जो चीजें मैंने बताई उससे अप्लाई करो। अप्लाई करने के बाद से जहां पे परेशानियां हो रही है उसे आप लोग देखो। और सबसे अच्छी बात यह है कि यार डाउट पूछना शुरू कर दो, क्योंकि डाउट उसी के बनते हैं जो पढ़ाई करता है। जो पढ़ाई नहीं करता है उसे डाउट नहीं होती है, यानी कि गलतियां उन्हीं से होती है जो कुछ करना चाहता है, जो कुछ करता है। गलती तो उनसे होगी ही नहीं जो कुछ करना ही ना चाहता है। कोई अगर आपसे कह रहा हो कि भाई साहब मैं कुछ भी करूं ना, मेरे से गलती नहीं होता है, तो वो झूठ बोल रहा है कि वो बहुत कुछ करता है, वो कुछ नहीं करता है। अगर वो करता होगा तो गलती होंगी, वह पढ़ता होगा तो डाउट होगा, ये गारंटी है कि डाउट होगा। और पढ़ने में जब डाउट नहीं तो फिर पढ़ने का मजा ही नहीं। तो साथियों आप तैयार हो जाओ हमारे साथ। साथियों आज की वीडियो, छोटी सी वीडियो, छोटी छोटी बातें मैंने बताई, और आप अंतिम में कहोगे ये सारी बातें तो हम जानते थे। यार जानते नहीं थे, आप अलग अलग दिमाग आपका भटक रहा था और इस चीज को मैंने एकत्रित कर दिया और तीन चार जो महत्वपूर्ण टॉपिक आपको बताई, जो सिलेबस के बारे में है, एग्जाम पैटर्न के बारे में है, उसको जानना बहुत जरूरी है। तो साथियों बस इस वीडियो से मुझे दीजिए इजाजत। क्या इसके बारे में विचार है आपका, या फिर अगले क्या आपका क्वेश्चन है, वह नीचे कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करके बताइए। चैनल को सब्सक्राइब करिए और खूबसूरत तरीके से आप हमारे चैनल से, विद्याकुल परिवार से आप लोग पढ़ाई करते रहिए। मैं मिलता रहूंगा, मैं आपसे बातें करता रहूंगा, आपके घर तक आते रहूंगा, हमेशा आपके साथ रहूंगा। साथियों तो मैं विदा लेता हूं इस क्लास से।